Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है Sport training से रिलेटेड क्वेश्चंस है। जैसा कि आपका जो उत्तराखंड का एल टी ग्रेड का एग्जाम है 18 अगस्त को है, अब आपके पास टाइम नहीं है। तो दोस्तों, मैं तीन चार दिन में जो भी है Sport training, किनसियोलॉजी, बायोमैकेनिक्स, ये सभी टॉपिक पूरा करना चाहती हूँ जल्द से जल्द। तो आज के सेशन में 101 क्वेश्चंस हैं, दो तीन वीडियो जो है Sport training के होंगे, फिर दो तीन वीडियोज होंगे किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स के, फिर हेल्थ एजुकेशन से रिलेटेड मैं जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश करूँगी। और अपना आप सेल्फ स्टडी अपने अनुसार भी पढ़ते रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। Physical education के सभी कंपटीशन एग्जाम के लिए सभी इंपॉर्टेंट है, केवल उत्तराखंड के लिए ही नहीं, क्योंकि सभी के सिलेबस सेम होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, शारीरिक शिक्षा के आधार को इसके द्वारा मजबूत बनाया जाता है। तो दोस्तों, जैसे कि जानते हैं वर्तमान में जो है किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स जो है एक वैज्ञानिक तथ्य है, वैज्ञानिक खोज है कि किस एंगल पर कितना एंगल पर हम अपना कोण बनाएंगे कि ज़्यादा दूरी जो है हम थ्रो करेंगे। और जो हमारे जूते हैं, स्पोर्ट्स शूज जो होते हैं, उसमें स्पाइक लगे होते हैं जिससे उसको घर्षण बढ़ाया जाता है। ये वैज्ञानिक विधियाँ अपनाई जाती हैं। तो हम शारीरिक शिक्षा के आधार को किसके द्वारा हम मजबूत बना सकते हैं, तो वैज्ञानिक तथ्यों के द्वारा। क्वेश्चन नंबर टू है कि स्वास्थ्य शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति तथा समूह सीखते हैं। तो स्वास्थ्य शिक्षा हेल्थ एजुकेशन में हम क्या सीखते हैं? हम उसमें स्वास्थ्य को बढ़ावा देने, स्वास्थ्य को बनाए रखने और स्वास्थ्य को पुनः स्थापित करने के लिए जो उपाय हैं, इन सभी के बारे में हम अध्ययन करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों, स्टेट, स्टेटमेंट्स बेस पे है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो आपका अभिकथन ए है कि अधिक व्यक्ति, यहाँ पे अभिकथन से रिलेटेड है, तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं ऊपर करती हूँ जिससे दिखाई देगा आपको क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थ्री है, अभिकथन ये है कि अधिक व्यक्ति हेल्थ और फिटनेस क्लबों के साथ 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 सामुदायिक शारीरिक सक्षमता कार्यक्रमों में विभिन्न प्रकार के शारीरिक कार्यकलापों में शामिल होते जा रहे हैं। तो बात सही है दोस्तों। एंड, uh, इसके तर्क आर है कि शारीरिक कार्यकलाप कार्यक्रमों को तैयार करने, उनका नेतृत्व और मूल्यांकन करने के लिए शारीरिक शिक्षा, व्यायाम विज्ञान और खेलकूद पेशेवरों की जरूरत है। तो इन सभी को संपन्न करने के लिए जाहिर सी बात है कि शारीरिक शिक्षा और व्यायाम, खेलकूद पेशेवरों या शिक्षकों की जरूरत है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर फोर है कि व्यायाम के दौरान अधिकतम संभव उपापचय दर क्या होता है? तो दोस्तों इसका जो है ऑप्शन नंबर डी सही होगा, पूरा ऑप्शन मैं नहीं पढ़ रही हूँ, ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। तो लगभग आधे से कम हो जाएगा यदि हीमोग्लोबिन स्तर आधे से गिर जाएगा। तो दोस्तों जब आधे हीमोग्लोबिन स्तर ही व्यायाम के दौरान अधिकतम संभव उपापचय दर क्या होगा? तो जब हीमोग्लोबिन स्तर आधे से गिर जाएगा, क्योंकि हीमोग्लोबिन ही क्या करता है, ऑक्सीजन को लेकर कोशिकाओं तक जाता है। जब हीमोग्लोबिन का ही स्तर गिर जाएगा तो ऑक्सीजन का भी स्तर गिर जाएगा, जिससे जो है ऑक्सीजन ही हमारे जो है माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर कोशिकीय श्वसन के द्वारा ऊर्जा बनाता है, उपापचय दर होता है। तो जब हीमोग्लोबिन स्तर आधे से गिर जाएगा तो, तो लगभग आधे से कम हो जाएगा जो आपका उपापचय दर है। ठीक है, जैसा कि जानते हैं कि एक स्वस्थ मनुष्य में हीमोग्लोबिन की औसत मात्रा प्रति 100 एम एल में 15 ग्राम होती है और एक ग्राम हीमोग्लोबिन कितना ऑक्सीजन लेके जाता है? 1.34 एम एल ऑक्सीजन बधी होती है एक ग्राम हीमोग्लोबिन में। इस प्रकार 100 एम एल यानी 100 मिलीलीटर रक्त में की हीमोग्लोबिन में लगभग 20 एम एल ऑक्सीजन बधी होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि मध्य तल शरीर को मापता है। यहाँ मध्य तल का मतलब है, यहाँ पे वहाँ पे इंग्लिश वर्जन दिया ही रहेगा। मध्य तल का मतलब है यहाँ पे सेजिटल, ठीक है, जो सेजिटल प्लेन होता है वो शरीर को बांटता है। तो आप जानते हैं जो तीन एक्सिस और तीन प्लेन होते हैं। एक्सिस क्या होता है कि एक काल्पनिक रेखा होती है जिसकी चारों ओर गति होती है, और तल यानी प्लेन क्या होता है कि प्लेन वह सतह होता है जो अक्ष यानी एक्सिस के लंबवत पाया जाता है, जिससे शरीर में गति होती है। ठीक है, तो ये तल यानी कि जो प्लेन होता है तीन प्रकार का होता है, sagittal, frontal and horizontal. Sagittal plane जो होता है वो शरीर को दाएं बाएं भागों में बांटता है और जो गति होती है वो आगे पीछे होती है, जैसे फ्लेक्शन एक्सटेंशन मोमेंट। ठीक है, जिसमें हमारा खेलों में एग्जाम्पल हो जाएगा running, jumping and somersault. And दूसरा होता है फ्रंटल प्लेन, जिसको क्रोनल या एंटीरियर पोस्टीरियर प्लेन कहते हैं। फ्रंटल प्लेन आगे पीछे शरीर को बांटता है और इसके जो गति होती है मोमेंट्स दाएं बाएं होती हैं, जैसे एबडक्शन एडक्शन मोमेंट। एंड तीसरा होता है हॉरिजॉन्टल या ट्रांसवर्स प्लेन, जो शरीर को ऊपर नीचे भागों में बांटता है और इसमें गति जो है सभी घूर्णी और चक्रीय गति यानी रोटेशन और एलिवेशन मोमेंट्स होता है। और दोस्तों जिस बिंदु पर तीनों प्लेन मिलते हैं उसको सीजी पॉइंट यानी ग्रेविटेशनल पॉइंट कहते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो है जो सेजिटल प्लेन होता है शरीर को दाएं बाएं भागों में बांटता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किसी परीक्षण की वैधता यानी वैलिडिटी किसके द्वारा निर्धारित होती है? तो दोस्तों वैधता वो होता है कि हम जिस परीक्षण को जिस लिए यानी जिस उद्देश्य के लिए बनाए हैं वो वही मापे, अन्य नहीं। तो इसलिए जो पहले से बना हुआ है अगर उससे मिलते जुलते परीक्षण से संबंध करा करके ये परीक्षण करते हैं कि क्या वही चीज़ माप रहा है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आप आपका परीक्षण को उसी मिलते जुलते परीक्षण से संबंध करके, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि निम्न में से क्या अच्छे परीक्षण का मापदंड नहीं है? तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको टेस्ट मेजरमेंट इवैल्यूएशन वाले Playlist में जाइए, जिसमें मैंने जो है क्राइटेरिया फॉर गुड टेस्ट यानी एक टेस्ट के लिए गुड क्राइटेरिया क्या होता है इसके बारे में बताई हूँ। इसमें से तीन होते हैं, एक साइंटिफिक ऑथेंटिसिटी यानी वैज्ञानिक प्रमाणिकता, दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव फैसिलिटी यानी प्रशासनिक व्यवहारिकता, तीसरा शैक्षणिक प्रयोग एजुकेशनल एप्लीकेशन। इसमें से साइंटिफिक ऑथेंटिसिटी यानी वैज्ञानिक प्रमाणिकता के अंतर्गत रिलायबिलिटी, वैलिडिटी, ऑब्जेक्टिविटी, नॉर्म्स और स्टैंडर्ड आते हैं, यानी विश्वसनीयता, वैधता, वस्तुनिष्ठता, नॉर्म्स और मानक। तो यहाँ पे जो है आपके वस्तुनिष्ठता है यानी ऑब्जेक्टिविटी, विश्वसनीयता यानी रिलायबिलिटी, वैधता यानी वैलिडिटी, ये तीनों है, बट व्यक्ति परकता यहाँ पे परीक्षा का मापदंड नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट है कि कौन सा घटक परीक्षण की वस्तुनिष्ठता को प्रभावित नहीं करता है? तो दोस्तों निर्णय की आपकी कसौटी प्रभावित करता है, निष्पादित करने वाले का क्रम भी निर्धारित करता है, एंड मापने की प्रक्रिया पर्यवेक्षण भी वस्तुनिष्ठता यानी रिलायबिलिटी को प्रभावित करता है, बट समय की अवधि प्रभावित नहीं करता है। किसी भी समय आप मापेंगे आपका जो परिणाम होगा वही आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, परीक्षण का प्रयोजन किसके माध्यम से मापा जाता है? तो इसमें तो आपका राइट आंसर स्प्लिट हॉफ में, में पद्धति दिया हुआ था, लेकिन अगर प्रयोजन उद्देश्य की बात करता हो तो परीक्षण के उद्देश्य को मापा जाता है वैधता के द्वारा, न कि स्प्लिट हॉफ मेथड। ठीक है, वैधता के द्वारा जिस उद्देश्य से बनाया गया है वही उद्देश्य, वही चीज़ माप रहा है कि नहीं, तो इसमें सबसे पहले वैधता ही चेक किया जाता है, तब रिलेबिलिटी। ठीक है, तो जबकि स्प्लिट हॉफ मेथड में क्या होता है कि परीक्षण को एक बार ही आयोजित किया जाता है, फिर प्रयोज्यों यानी कि सब्जेक्ट को उनके परिणाम के आधार पर दो भागों में सम और विषम में बांटा जाता है, जिसमें से पहले भाग पर विषम संख्या वाले क्रमांक पर आने वाले प्रयोज्यों यानी सब्जेक्ट के परिणाम आते हैं और दूसरे भाग पे सम संख्या वाले। फिर दोनों के मध्य कोरिलेशन होता है, सहसंबंध निकालने के बाद जो आता है वही आपका माना जाता है कि रिलेबिलिटी है।
ठीक है, तो यहाँ पे अगर प्रयोजन इंग्लिश में अगर ऑब्जेक्टिविटी दिया रहेगा तो वैधता है, अगर वहाँ पे सब्जेक्ट दिया रहेगा तो स्प्लिट ऑफ पद्धति हो जाएगा, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, कितने रीजनल समिति द्वारा national council of teacher education कार्य करता है? तो दोस्तों national council of teacher education N C T E, जिसकी स्थापना सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को की गई थी। इसका उत्तरदायित्व तो भारतीय शिक्षा प्रणाली की मानक प्रक्रियाओं और धाराओं की स्थापना तथा निरीक्षण करना है। इसकी चार क्षेत्रीय समितियां हैं, पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी और दक्षिणी। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा चार। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्न में से कौन सी संवैधानिक संस्था शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण को संचालित करती है? दोस्तों सभी प्रकार के शिक्षा प्रशिक्षण को संचालित करती है एन सी टी ई, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद। ठीक है, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद, जिसका इंग्लिश में होगा national council of teacher education. सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को इसको स्थापना हुआ था। क्वेश्चन नंबर बारह है, खेल जगत में आधिकारिक विशेषज्ञता के प्रविष्ट होने के फलस्वरूप खेल प्रशिक्षण को क्या बनाए जाने पर अपेक्षाकृत अधिक बल दिया जाता है, जा रहा है? तो दोस्तों ये इसको खेल परक, खेल परक वर्तमान में बनाए जाने के लिए ज़्यादा जोर दिया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि शारीरिक शिक्षा यानी Physical Education के कार्य क्षेत्र में शामिल है स्वास्थ्य शिक्षा, हेल्थ एजुकेशन, खेलकूद गतिविधियां, कैंप लगाना, नेतृत्व डालना, उपरोक्त सभी चीज़ें Physical Education में शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि स्वास्थ्य शिक्षा किससे संबंधित है? दोस्तों स्वास्थ्य शिक्षा किसके संबंधित है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कि स्वास्थ्य की उन्नति करना, अनुरक्षण करना और पुनः स्थापना करना, ये आपका स्वास्थ्य शिक्षा यानी कि जो हेल्थ एजुकेशन का जो ये इससे संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, व्यक्ति के बहुमुखी विकास में क्या शामिल है? बहुमुखी मतलब physical, mental, spiritual, social and moral, सभी रूप से आपकी विकास हो, डेवलपमेंट हो, तो उसी को हम कहते हैं बहुमुखी विकास। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? शारीरिक मानसिक विकास, सामाजिक भावनात्मक विकास, नैतिक आध्यात्मिक विकास, उपरोक्त सभी विकास यहाँ पे बहुमुखी विकास के अंतर्गत आएंगे। बहुमुखी मतलब हर क्षेत्र में विकास। क्वेश्चन नंबर सोलह है, स्वास्थ्य सेवाओं पर निम्न कार्यक्रमों में से कौन सा भारतीय स्कूलों में चलाए जा रहे हैं? तो जैसे कि आप सब जानते हैं, जैसे कि स्कूल में जैसे मध्याह्न भोजन चलाया जाता है, ये सभी चीज़ें स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम।
स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम स्वास्थ्य सेवाओं पर आधारित है, स्वास्थ्य सेवाओं पर बात कर रहा है तो स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम चलाया जाता है, यानी कि स्कूल हेल्थ प्रोग्रामिंग, जो राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत भारतीय स्कूलों में क्रियान्वित एक स्वास्थ्य सेवा है। इसके तहत स्कूल जाने वाले युवा बच्चों के बीच प्रचलित सामान्य बीमारियों से बचाव उपचार हेतु बुनियादी चिकित्सा किट प्रदान किया जाता है हर स्कूल में। किसके तहत? स्कूल हेल्थ प्रोग्रामिंग के तहत सरकार के द्वारा, तथा पोषण एवं स्वास्थ्य देखभाल से संबंधित अन्य सेवाएं उपलब्ध कराई जाती है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य निर्धारित करता है। शारीरिक शिक्षा शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, स्पिरिचुअल सभी प्रकार के डेवलपमेंट करता है एक व्यक्ति की। तो यहाँ पे शारीरिक, मानसिक, सर्वांगीण विकास यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number D one two and three. Question number अठारह है कि शारीरिक शिक्षा शिक्षक प्रशिक्षण का विचार कहाँ से भारत में आया? तो दोस्तों ये इंग्लैंड से आया भारत में, ये सभी चीज़ें शारीरिक शिक्षा, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि सभी स्तरों पर बच्चों के इष्टतम विकास के लिए शारीरिक शिक्षा की गतिविधियों का कार्यक्रम कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों कैसा होना चाहिए? तो संतुलित, बैलेंसिंग होना चाहिए सभी चीज़ें। शारीरिक शिक्षा व्यक्ति के संपूर्ण व्यक्तित्व, उसकी शारीरिक प्रक्रियाओं और उसके शरीर, मन और आत्मा का पूर्ण रूप से विकास में सहायता करती है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है कि एक राष्ट्रीय टीम का खिलाड़ी उत्तम परिणाम देने के लिए निरंतर प्रयास करे, इसके लिए उस टीम के कप्तान को विशेष रूप से कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों उस टीम के कप्तान को लोकतंत्रात्मक यानी प्रजातांत्रिक होना चाहिए, न कि आक्रोश वाला, ठीक है, डेमोक्रेटिक होना चाहिए, सबको समान रूप से भाव, जो भाव दे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्न में से कौन सा खेल प्रशिक्षक के सिद्धांत को सम्मिलित नहीं करता है? तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं जो खेल प्रशिक्षक के सिद्धांत हैं, मैंने आपको Sport training में अच्छे से बताया हुआ है। खेल प्रशिक्षक के सिद्धांत के अंतर्गत principle of warming up and cooling down अभी आता है, एंड कंटिन्यूटी यानी लगातारता का सिद्धांत, ओवरलोड अतिभार का सिद्धांत, इंडिविजुअल डिफरेंसेस निजता व्यक्तिगत भेद का सिद्धांत, एंड एक्टिव पार्टिसिपेशन यानी सक्रिय सहभागिता का सिद्धांत, एंड स्पेसिफिक प्रिपरेशन सामान्य एवं विशिष्ट तैयारी का सिद्धांत, ठीक है, स्पेसिफिसिटी यानी विशिष्टता का सिद्धांत, रेस्ट एंड रिकवर यानी आराम तथा पुनः शक्ति प्राप्ति का सिद्धांत, एंड साइक्लिसिटी चक्रीयता का सिद्धांत, वैरायटी यानी विविधता का सिद्धांत, एंड प्रोग्रेशन यानी प्रगति क्रम का सिद्धांत, एंड इंज्यूरिंग रिजल्ट, इंश्योरिंग रिजल्ट परिणाम प्राप्ति सुनिश्चित करने का सिद्धांत एंड योजनाबद्ध एवं क्रमबद्ध ट्रेनिंग का सिद्धांत एंड स्पष्टता का सिद्धांत। ये सभी खेल प्रशिक्षण के सिद्धांत हैं। यहाँ पे कौन आपके सम्मिलित नहीं है, तो भार का प्रोग्रेशन है, लगातारता का सिद्धांत है, प्रशिक्षण का चक्र है, बट इकोनॉमी ऑफ मूवमेंट नहीं है। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि खेल प्रशिक्षण के एक मैक्रो साइकिल की अधिकतम अवधि कितनी होती है। तो आप जानते ही हैं कि जो प्रशिक्षण चक्र है, ट्रेनिंग साइकिल है, उसको तीन भाग में डिवाइड किया गया है। मैक्रो चक्र यानी मैक्रो, मैक्रो साइकिल एंड मीजो चक्र एंड माइक्रो चक्र। जो मैक्रो चक्र होता है वो सबसे बड़ा ट्रेनिंग साइकिल होता है, तीन से बारह महीने या एक साल का। इसको ट्रेनिंग योजना भी कहते हैं और इसमें स्पोर्ट्समैन की बेसिक कंपोनेंट छोटी-छोटी चीज़ों को डेवलप करना होता है जो हाई परफॉर्मेंस तक ले जाता है और यानी कि आधार से लेकर टॉप फॉर्म तक ले जाता है। स्पोर्ट्समैन की प्रदर्शन क्षमता को बढ़ाने का कार्य करता है। दूसरा होता है मीजो चक्र, जिसे तैयारी काल या मासिक ट्रेनिंग चक्र या मासिक चक्र या अवस्थन चक्र कहा जाता है। ये जो मीजो चक्र होता है तीन से छः सप्ताह या एक से डेढ़ माह, तीस से पैंतालीस दिन का होता है। इसमें to tackle specific training task, किसी भी, भी किसी विशेष प्रशिक्षिका कार्य को टैकल करने का योग्यता डेवलप करना होता है। तीसरा होता है माइक्रो चक्र, जिसकी अवधि तीन से दस दिन यानी एक सप्ताह का होता है, जो सबसे छोटा चक्र होता है, इसलिए इसको सूक्ष्म अवधि या साप्ताहिक योजना भी कहा जाता है। तो संपूर्ण योजना प्रणाली के लिए आधार का निर्माण करती है माइक्रो चक्र। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है कि खेल प्रशिक्षण के एक माइक्रो साइकिल की अधिकतम अवधि कितनी होती है, तो तीन से बारह महीना यानी एक साल, यहाँ पे बारह मास आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, मेसो साइकिल की अवधि कितनी होती है, तो मेसो को तीन से छः सप्ताह या एक से डेढ़ माह या तीस से पैंतालीस दिन, यहाँ पे याद रखिएगा तीन से छः सप्ताह। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, मेसो साइकिल की अवधि अभी जस्ट बताई हूँ, तीन छः तीन से छः सप्ताह, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर वही क्वेश्चन है कि मेसो चक्र की अवधि कितनी होती है दोस्तों, तो मेसो चक्र की अवधि तीन से छः सप्ताह। फिर क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि खेल प्रशिक्षण में समयबद्धता से निम्न में से कौन सा संबंधित नहीं है। तो समयबद्धता यानी कि ट्रेनिंग साइकिल में आपका माइक्रो चक्र, मेजो चक्र, माइक्रो चक्र शामिल है, बट मायो साइकिल शामिल नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि माइक्रो साइकिल प्रशिक्षण की अवधि होती है, तो माइक्रो साइकिल कितनी होती है, तीन से दस दिन यानी कि एक सप्ताह। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सात दिन।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, प्रशिक्षण में माइक्रो साइकिल की अवधि कितनी होती है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा तीन से दस दिन। यानी किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है, तीन से दस दिन या एक सप्ताह या सात दिन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि नियतकालीन चक्र यानी Periodisation साइकिल में चरम चक्र की अवधि होती है। तो दोस्तों हम मीजो चक्र को चरम चक्र कहते हैं, ठीक है। तो दो से यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, चार से छः सप्ताह, तीन से छः सप्ताह होता है तो तीन से छः सप्ताह राइट आंसर ऑप्शन नहीं दिया है तो चार से छः सप्ताह राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, अवधिकालीनता के अंतर्गत कितने काल आते हैं? तो दोस्तों तीन काल आते हैं अवधिकालीनता के अंतर्गत, यानी Periodisation के अंतर्गत तीन काल आते हैं। तो Periodisation में जो है तीन काल आते हैं, जिसमें से एक प्रिपरेटिव पीरियड, दूसरा कंपटीशन पीरियड और तीसरा ट्रांजिशनल पीरियड होता है। जो प्रिपरेटिव पीरियड होता है वह समय जहाँ एथलीट की प्रिपरेशन का मुख्य भाग होता है, जिसमें आपके छः से सात महीने तक कराया जाता है। एंड जो कंपटीशन पीरियड होता है वो तीन से चार महीने तक होता है, वह समय जब एथलीट को मेन कंपटीशन होता है। और तीसरा होता है ट्रांजिशनल पीरियड, जो एक समय एक महीने का होता है, ये समय जो एथलीट का या खिलाड़ी का रेस्ट का टाइम होता है, ताकि वो अगले साल फिर से नए Periodisation को शुरू कर सके, ठीक है। ट्रांजिशनल पीरियड पीरियड को एक्टिव रिकवरी फेज भी कहा जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि खेल प्रशिक्षण का उद्देश्य है। तो दोस्तों शारीरिक कुशलता प्राप्त करना भी है, यांत्रिक कुशलता किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स के माध्यम से, एंड युक्ति कौशल अलग अलग टैक्टिक्स या टेक्निक आप सीखते हैं, तो उपरोक्त सभी चीज़ें आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, एक परीक्षण का उद्देश्य मुख्य रूप से होता है। तो किसी टेस्ट का परीक्षण कर रहे हैं तो उसका उद्देश्य क्या होगा? तो किसी परीक्षण का उद्देश्य होता है परीक्षण के प्रशासन और स्कोरिंग के लिए दिशा निर्देश की स्पष्टता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि विषय पाठ के अंत में शिक्षकों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि छात्र कार्यस्थली को इनमें से किस स्थिति में छोड़े। दोस्तों इसमें आपको हमेशा सकारात्मक सोच, पॉजिटिव थिंकिंग के साथ छोड़ना चाहिए। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, सामान्यतः पाठ्यक्रम को समझा जाता है। तो हमेशा आप जानते हैं कि किसी संस्था द्वारा एक निर्धारित शेड्यूल होता है, पाठ्यक्रम होता है, उसी को पाठ्यक्रम कहा जाता है। किसी संस्था द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम होता है। पाठ्यक्रम निर्देशात्मक होता है, जो केवल यह निर्दिष्ट करता है कि एक विशिष्ट ग्रेड या मानक प्राप्त करने के लिए किन विषयों को किस स्तर तक समझना आवश्यक है।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि सामान्य पाठ्य योजना की तुलना में विशिष्ट पाठ्य योजना होती है। दोस्तों सामान्य पाठ्य योजना में जो विशिष्ट पाठ्य योजना होती है वो खेल से रिलेटेड होती है, जो थोड़ा उससे लघु और विषय केंद्रित होती है। ठीक है, लघु और विषय केंद्रित होती है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि शारीरिक शिक्षा और खेलों में निम्न में से किस क्षेत्र में हाल के दशक में शानदार वृद्धि की है? तो किस क्षेत्र में किए है? विभिन्न प्रकार के शोध एंड विकास हो रहा है किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स के माध्यम से, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है कि जब एक खिलाड़ी की क्षमता के हिसाब से प्रशिक्षण भार न तो इतना कम हो और न ही इतना ज़्यादा हो तो उसे हम क्या कहते हैं? तो इस, दोस्तों इसको हम एक ऑप्टिमल लोड कहते हैं। ठीक है, ऑप्टिमल लोड कहते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि जब छात्र घुमावदार दौड़ कर रहे हो जिगजैग पोजीशन में तो उनके शिक्षक का लक्ष्य क्या जानना का होता है? तो इसे घुमावदार दौड़ में क्या होता है, हम उसके एजिलिटी को हम मेजर कर रहे हैं, एजिलिटी को हम माप रहे हैं, तो यहाँ पे कितनी चपल है ये हम मापेंगे। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि समन्वय योग्यताओं को कितने प्रकारों में विभाजित किया गया है? तो दोस्तों मैंने आपको इसका ट्रिक बताया हुआ था, मैंने strength, endurance, flexibility, coordination and speed सभी के बारे में वीडियो बनाया हुआ है, जिसमें Coordination के सातों प्रकारों को मैंने जो सात प्रकार में वर्गीकृत किया गया है Coordination को, समन्वय योग्यताओं को, जिसमें से हमने ट्रिक बताया था A B C D R R O. ठीक है, तो ए से हो जाएगा आपका एडॉप्टेशन एबिलिटी यानी कि अनुकूलन योग्यता, बी से हो जाएगा बैलेंस एबिलिटी यानी संतुलन योग्यता, सी से हो जाएगा क्यूपलिंग एबिलिटी यानी युग्मन योग्यता, डी से हो जाएगा विभेदन योग्यता यानी डिफरेंशियल एबिलिटी, एंड are से हो जाएगा रिदमिक एबिलिटी लय योग्यता, फिर आर से हो जाएगा रिएक्शन एबिलिटी प्रतिक्रिया योग्यता, आर आर ओ, ओ से ओरिएंटेशन एबिलिटी, ओरिएंटेशन एबिलिटी यानी अभिविन्यास योग्यता। ठीक है, सात प्रकार के होते हैं, यहाँ पे दिया हुआ सातों प्रकार देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है कि तीस सेकेंड सिटअप से इनमें किसका परीक्षण होता है? तो दोस्तों सिटअप करने से डायरेक्ट आपका जो है फोर्स जो है आपका पेट पे जाता है और जो है फोर्स बीच में होता है एक्सिस और रेसिस्टेंस का, जो इस प्रकार हम कह सकते हैं जो सिटअप है वो तृतीय प्रकार का उत्तोलक हो जाता है और यह पेट की शक्ति और सहन शक्ति गति को मजबूत करता है।
क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि लंबवत कूद यानी वर्टिकल जंप द्वारा शक्ति मापने को और किस नाम से भी जाना जाता है? तो लंबवत कूद को सार्जेंट कूद के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसको डुडले सार्जेंट ने खोजा था। यह व्यक्ति, यह किसी व्यक्ति या एथलीट द्वारा स्थित खड़े हुए स्थिति में ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर अधिकतम ऊंचाई तक कूदने में प्रयुक्त शक्ति की माप है। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, खींचना यानी पुलिंग, धक्का देना यानी पुशिंग कौशल समानता प्रयुक्त होता है। जैसे आप जान सकते हैं, ये अपना दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन है। जैसे कुश्ती हो गया, तीरंदाजी हो गया, पहले खींचते हैं तीरंदाजी में फिर मारते हैं, और रोइंग हो गया, ये तीनों जो है पुलिंग और पुशिंग इसमें प्रयोग होता है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, निम्न में से किस शहर में राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान नहीं है? तो दोस्तों कोलकाता में है नेताजी सुभाष पूर्वी केंद्र, बंगलुरु में है नेताजी सुभाष दक्षिणी केंद्र एंड पटियाला में है नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान। यानी कि पटना में भारतीय प्राधिकरण का कोई राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान नहीं है, तो पटना यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला कब शुरू हुआ? तो दोस्तों नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला जो है सात मई उन्नीस सौ इकसठ को केंद्रीय तत्कालीन केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर के एल श्रीमाली के प्रयास से national institute of sports Patiala का उद्घाटन किया गया, जिसका नाम वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान रखा गया। याद रखिएगा, सात मई उन्नीस सौ इकसठ को एन आई एस के नाम से इसको शुरू किया गया था, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स। किसके द्वारा उद्घाटन किया गया? तत्कालीन केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर के एल श्रीमाली के द्वारा। और इसी N I S national institute of sports का नाम उन्नीस सौ तिहत्तर में एन एस एन I S रखा गया, यानी नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान रखा गया। इसमें आपका कार्यक्षेत्र क्या आते हैं? देश में खेलों को प्रोत्साहन करना इसका कार्य है, उच्च कोटि के प्रशिक्षक तैयार करना, टीमों को ओलंपिक खेलों, राष्ट्रमंडल खेलों, एशियाई खेलों के लिए प्रशिक्षित करना, उचित वैज्ञानिक प्रशिक्षण या कोचिंग देना। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है कि नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान की स्थापना भारत सरकार द्वारा किस वर्ष की गई? तो अभी जस्ट में सात मई उन्नीस सौ इकसठ को किया गया। क्वेश्चन नंबर छियालीस है कि राष्ट्रीय क्रीड़ा संस्थान एन आई एस की स्थापना कब हुई पटियाला की? तो उन्नीस सौ इकसठ, सात मई उन्नीस सौ इकसठ। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है कि इनमें से किसी भी प्रबंधन का मुख्य बिंदु कहते हैं। तो किसी भी प्रबंधन हो चाहे कोई भी कार्य हो, वो तभी अच्छा या संपन्न हो सकता है जब सभी में आपसी सहयोग और विश्वास हो। तो आपसी सहयोग और विश्वास जो है किसी भी प्रबंधन का मुख्य बिंदु होता है। प्रबंधन का अर्थ होता है उपलब्ध संसाधनों का दक्षतापूर्वक तथा प्रभावपूर्ण तरीके से उपयोग करते हुए लोगों के कार्यों में समन्वय करना ताकि लक्ष्यों की प्राप्ति सुनिश्चित की जा सके।
क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है कि प्रबंधन के प्रशासकीय सिद्धांत को किसने विकसित किया था? तो प्रबंधन के इस प्रशासकीय सिद्धांत को विकसित किया था हेनरी फेयोल ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उनचास है कि निम्नलिखित को उनके प्रारंभिक वर्ष के अनुसार कालक्रमा कालानुक्रमिक व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं government college of physical education Patiala कब हुआ था? ये उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था। Lakshmibai college of physical education उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर मध्य प्रदेश में। कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर मध्य प्रदेश में। And Y M C A college of physical education, Y M C A college of physical education कब हुआ था? उन्नीस सौ बीस में। लखनऊ क्रिश्चियन कॉलेज उन्नीस सौ बत्तीस में। अब यहाँ पे आप कर सकते हैं, सबसे पहले क्या आ जाएगा? उन्नीस सौ बीस, यानी Y M C A college of physical education, तो पहले डी होगा, सॉरी पहले सी होगा, फिर Christian Lucknow Christian college of Lucknow, फिर डी होगा, फिर आपका Lakshmibai college of physical education उन्नीस सौ सत्तावन बी होगा, फिर government college of physical education Patiala उन्नीस सौ इकसठ ए होगा। इस प्रकार क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है? C D B A. Option number B यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचास है कि किस राज्य में क्रीड़ा विश्वविद्यालय स्थित है? यानी कि क्रीड़ा विश्वविद्यालय यानी कि Lakshmibai college of physical education ये किस राज्य में है दोस्तों? तो ये है ग्वालियर मध्य प्रदेश में, उन्नीस सौ सत्तावन में इसको बनाया गया। ठीक है, Lakshmibai college of physical education Gwalior Madhya Pradesh. Question number इक्यावन है, प्रथम राष्ट्रीय शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय स्थित है। तो दोस्तों जब भी कहेगा कि प्रथम राष्ट्रीय शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय कहाँ पे स्थित है, तो ग्वालियर मध्य प्रदेश उन्नीस सौ सत्तावन में। जब कहेगा कि प्रथम शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय कौन है, तब वहाँ पे Y M C A college of physical education हो जाएगा। और राष्ट्रीय शब्द लगा देगा तो ग्वालियर मध्य प्रदेश हो जाएगा। ठीक है, ये याद रखिएगा। ठीक है, प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय कौन है? Y M C A college of physical education उन्नीस सौ बीस में बना था, चेन्नई मद्रास में, एस सी बक के द्वारा। लेकिन प्रथम राष्ट्रीय की बात करेगा शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण महाविद्यालय तो वो Lakshmibai college of physical education हो जाएगा। तो यह ग्वालियर में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर बावन है, Laxmibai college of physical education कहाँ पे स्थित है? तो अभी जस्ट बताइए, ग्वालियर में है। Laxmibai college of physical education की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर मध्य प्रदेश में हुआ, जिसके पहले आचार्य पी एम जोसेफ थे। उन्नीस सौ सड़सठ में इन्हें पद्मश्री दिया गया। फिर उन्नीस सौ दो सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को डीम्ड विश्वविद्यालय में परिवर्तित किया गया L N I C P E. फिर 2008 में पूर्ण विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया लक्ष्मीबाई कॉलेज को। अब यह L N U P E Laxmibai राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा विश्वविद्यालय कहा जाता है। और 2000 में इसको युवा एवं खेल मंत्रालय भारत के अधीन आ गया। और इसका जो लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय है, इसका एक और शाखा महाविद्यालय उन्नीस सौ पचासी में L N C P E Trivandrum में खोला गया। उसके बाद 2010 में गुवाहाटी असम में भी इसका एक शाखा खोला गया। क्वेश्चन नंबर तिरपन है कि शारीरिक शिक्षा का प्रथम राष्ट्रीय संस्थान कौन है? तो प्रथम राष्ट्रीय संस्थान की बात कहा है तो यहाँ पे ग्वालियर मध्य प्रदेश में Laxmibai college of physical education है। क्वेश्चन नंबर चौवन है, लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान कब प्रारंभ किया गया? तो उन्नीस सौ सत्तावन में। कब प्रारंभ किया गया? उन्नीस सौ सत्तावन में। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, पचपन है कि उन्नीस सौ सत्तावन में राष्ट्रीय Laxmibai college of physical education Gwalior ने किस प्रकार के नवीन शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम की शुरुआत की थी? तो दोस्तों उन्नीस सौ सत्तावन में तीन वर्षीय शारीरिक शिक्षा स्नातक कार्यक्रम बी पी एड को इन्होंने शुरू किया था। और उसके बाद उन्नीस सौ तिरसठ में इन्होंने शुरू किया था P G B P A M P Ed course, ठीक है। और 1980 में शायद मेरे ख्याल से जो एम फिल कोर्स शुरू किया था Laxmibai college of physical education. Question number छप्पन है कि लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा कॉलेज के प्रथम प्रधानाचार्य कौन थे? पी एम जोसेफ थे। क्वेश्चन नंबर संतावन है, डॉक्टर पी एम जोसेफ पहले प्राचार्य थे, तो आप जानते हैं लक्ष्मीबाई कॉलेज ऑफ लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शिक्षा व राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा व खेल संस्थान के। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, शारीरिक शिक्षा के निम्नलिखित पाठ्यक्रमों को उनका आरंभ होने के क्रम में कालक्रमानुसार अनुसार व्यवस्थित करें। तो दोस्तों सबसे पहले क्या आया था? डीपीई आया था, तो क्या हो जाएगा? सी। उसके बाद आया था डीपीएड के बाद बीपीई आया था, तो ए हो जाएगा। उसके बाद आपका आया था उसके बाद आया था बीपीएड, तब आया था आपका बीपीईएस, ठीक है, डी। इस प्रकार सी ए बी डी आपका राइट आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या आया था? डीपीएड यानी शारीरिक शिक्षा में डिप्लोमा कोर्स, जिसका आरंभ सर्वप्रथम हुआ। उसके बाद बीपीई आया, फिर बीपीएड आया उन्नीस सौ सत्तावन में लक्ष्मीबाई ने लाया स्नातक कोर्स। फिर इसका, फिर उसके बाद डीपीएड के बाद हुआ डीपीएड, ठीक है, एंड बीपीईएस जो है इसका कोर्स है जिसका आरंभ विश्वविद्यालय अनुदान आयोग 2014 के गजट नोटिफिकेशन के संशोधन के उपरांत हुआ, बीपीईएस। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, उन्नीस सौ तिरपन में किसने भारत में व्यवस्थित खेल प्रशिक्षण के लिए पहली परियोजना को प्रस्तुत किया था? तो वो थी आपका राजकुमारी अमृत कौर प्रशिक्षण संस्थान, जो भारत के प्रथम स्वास्थ्य मंत्री थी एंड राजकुमारी अमृत कौर एक टेनिस खिलाड़ी भी थी। क्वेश्चन नंबर साठ है, शारीरिक शिक्षा की राष्ट्रीय योजना उन्नीस सौ छप्पन का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो यह शारीरिक शिक्षा एवं मनोरंजन के राष्ट्रीय सलाहकार बोर्ड के द्वारा शारीरिक शिक्षा की राष्ट्रीय योजना उन्नीस सौ छप्पन का गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर इकसठ है कि इनमें से क्या शारीरिक शिक्षा की सुविधाओं के स्तर की आवश्यकता का निर्धारण करता है? तो दोस्तों यहाँ पे शारीरिक शिक्षा की सुविधाओं स्तर की आवश्यकता का निर्धारण कौन करता है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा कि कार्य की आवश्यकता, कार्यक्रम की आवश्यकता ही शारीरिक शिक्षा में सुविधाओं के स्तर की आवश्यकता का निर्धारण करता है। तो उसमें कार्य की आवश्यकता के आधार पर ही किया जा सकता है, क्योंकि आवश्यक आवश्यक कार्यक्रमों को बढ़ावा देने तथा उन्हें सफलतापूर्वक संपन्न करने के लिए सभी प्रकार की आवश्यक सुविधाएँ प्रदान करना बहुत महत्वपूर्ण पहलू होता है। क्वेश्चन नंबर बासठ है कि स्वास्थ्य शिक्षा को पूर्ण सफल बनाने में इसमें से किसे अति महत्वपूर्ण माना जाता है? तो यहाँ पे सक्षम नेतृत्व को सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। यानी स्वास्थ्य शिक्षा की संपूर्ण सफलता किसी भी देश या समाज में सक्षम नेतृत्व पर निर्भर करता है। एक सक्षम नेतृत्व ही सभी आवश्यक निर्णय समय के अनुसार लेकर ऐसे कार्यक्रमों को गतिशीलता बनाए रखता है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, प्रभावी नेतृत्व किस पर आधारित है? तो दोस्तों प्रभावी नेतृत्व जो है वह नेता के स्थिति, नेता तथा समूह के स्थिति परक गुण पर निर्धारित होती है। ठीक है कि क्या स्थिति है, समय काल क्या कह रहा है, उसके अनुसार निर्णय लेना जो है प्रभावी नेतृत्व वाला व्यक्ति होता है।
क्वेश्चन नंबर चौसठ है कि शैक्षिक व्यवस्था के अनुसार एक अच्छे समय सारणी में होना होता है। दोस्तों एक अच्छे समय सारणी में क्या होता है शैक्षिक व्यवस्था के अनुसार? तो एक अच्छे समय सारणी का मतलब यही होता है कि शिक्षक का नियमबद्ध और नियमित कार्यबाध्यता। जैसे कि आपका स्कूलों में ये एक एक समय सारणी होता है कि इतने बजे से इतने बजे तक स्कूल रहेगा, तो क्या होता है कि शिक्षक जो है डेली अपने नियम में बंध जाता है कि नहीं हमको इतने बजे जाना है, इतने बजे आना है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है कि इनमें से किसे कौशल सीखने की रीढ़ समझा जाता है। दोस्तों किसी भी चीज़ को सीखने का एक ही रीढ़ है, अभ्यास यानी practice. Practice makes a man perfect, यानी कि प्रैक्टिस ही आपको परफेक्ट बना सकता है, पूर्ण बना सकता है। एंड एक भी और भी कहावत है कि करत करत अभ्यास से जड़मति हो सुजान, या अभ्यास करते करते मूर्ख भी बुद्धिमान बन जाता है। तो अभ्यास ही किसी भी कौशल यानी स्किल को सीखने का ऋण कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, कोई भी मापन यानी मेजरमेंट तब प्रभावी माना जाता है जब वह कार्यान्वित किया जाता है। दोस्तों किसी भी मापन को प्रभावी तभी माना जाता है जब वह उच्च श्रेणी के योग्य और प्रशिक्षित कर्मचारियों के द्वारा कार्यान्वित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है कि शारीरिक शिक्षक पर शिक्षण भार इनके किसके द्वारा इन निर्धारित होना चाहिए? तो शारीरिक शिक्षक पर शिक्षण भार इनमें किसके द्वारा निर्धारित होना चाहिए? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कक्षा के अंदर और कक्षा के बाहर किए गए वास्तविक कार्यों की संख्या से निर्धारित होना चाहिए। शिक्षक, शारीरिक शिक्षा शिक्षक पर जो भार है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, निम्नलिखित कारकों में से किसका मोटर अध्ययन में सकारात्मक लाभ और शारीरिक शिक्षा कक्षा समायोजन में उपलब्धि के साथ सबसे अत्यधिक सहसंबंध है? तो दोस्तों इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कि छात्रों द्वारा पाठ उद्देश्यों से संबंधित गतिविधियों में व्यस्त होकर सफलतापूर्वक बिताया गया समय ही सकारात्मक लाभ और मोटर अध्ययन में सकारात्मक लाभ और शारीरिक शिक्षा का समायोजन में उपलब्धि के साथ सबसे अत्यधिक सहसंबंध है। कि छात्रों द्वारा पाठ उद्देश्य से संबंधित, जो पाठ का उद्देश्य है उससे संबंधित हम गतिविधि करेंगे, उसी में व्यस्त होकर के हम सफलतापूर्वक समय बिताएंगे और किसी अन्य में क्यों बिताएंगे।
क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, किन तीन व्यक्तित्व के गुणों के कारण शारीरिक शिक्षक दूसरे से अलग होते हैं? तो दोस्तों सब में व्यक्तित्व के अलग अलग गुण होते हैं और सभी गुण होते हैं, बट शारीरिक शिक्षा में एक तीन व्यक्तित्व ऐसा होता है जिससे अन्य से अलग होता है। पहला बात कि उसमें प्रभावी आकर्षण होना चाहिए। अगर वो शारीरिक शिक्षक है तो सच में दिखना चाहिए कि वो शारीरिक शिक्षक है, ठीक है। स्वास्थ्य एकदम बुलंद रहना चाहिए, प्रभावी आकर्षण, बेहतरीन स्वास्थ्य होना चाहिए, उच्च स्तर की सक्षमता यानी उसमें पूरे पूर्ण होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, ट्रेंड होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, शिक्षक शिक्षा का इंटर्नशिप कार्यक्रम प्रदान करता है। जो शिक्षक शिक्षा का इंटर्नशिप कार्यक्रम है वो पूर्ण स्कूली पर्यावरण का माहौल प्रदान करता है। शिक्षक शिक्षा टीचर एजुकेशन का इंटर्नशिप कार्यक्रम पूर्ण स्कूली पर्यावरण प्रदान करता है, जिसे शिक्षक को शिक्षण विधि का प्रत्यक्ष अनुभव होता है। इसके तहत भावी शिक्षकों में स्कूल शिक्षा और शिक्षण के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित होता है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है कि शारीरिक शिक्षा में व्यक्ति की व्याख्या करने एवं बौद्धिक विकास की क्षमता निम्न योग्यता को रेखांकित करती है। दोस्तों बौद्धिक विकास का मतलब है कि उसको सही तरीके से सोचना, समझना, समस्या का समाधान करना आएगा। या फिर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सही तरीके से सोचना और समस्या का समाधान करना। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है कि यह परिभाषा किसने दी है कि शारीरिक शिक्षा संपूर्ण शिक्षा का वह अंग है जिसका संबंध बहुपेशी प्रक्रियाओं तथा उनसे संबंधित अनुक्रियाओं के साथ है। दोस्तों आप जान ही गए होंगे यह परिभाषा किसकी है, प्रसिद्ध परिभाषा है। तो ये परिभाषा है जेबी नैस की। किसकी परिभाषा है? जेबी नैस की परिभाषा है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा शिक्षा के बड़े क्षेत्र, जहाँ पे बड़े क्षेत्र की बात आए, ठीक है, वहाँ पे किसका होगा? चार जेबी नैस का ही परिभाषा होगा। जबकि शारीरिक शिक्षा अभिन्न अंग की बात आए तो वो चार्ल्स से बूचर की परिभाषा हो जाएगा। तो ये सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। तो शारीरिक शिक्षा शिक्षा के बड़े क्षेत्र का वह अंग है जो बड़ी मांसपेशियों से होने वाली कार्य तथा उससे संबंधित प्रक्रियाओं से संबंध रखता है। तो ये परिभाषा किसकी है? जेबी नैस की। तीन चार बार यही यही पूछा है दोस्तों। ये भी वही परिभाषा है कि शारीरिक शिक्षा शिक्षा का क्षेत्र है जो कि मांसपेशी गतिविधि तथा उनसे संबंधित प्रक्रियाओं के बारे में जानकारी देता है। तो उसी को तोड़ मरोड़ के पूछता है। तो आपको केवल की पॉइंट याद रखना है, तभी आप पहचान पाएंगे।
एंड क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है कि शारीरिक शिक्षा व्यक्ति की शारीरिक क्रियाओं का जोड़ है जो परिणामों के आधार पर चयनित और संचालित की जाती है। यह कथन किसका है? दोस्तों शारीरिक क्रियाओं की जब बात आए तो यह कथन हो जाएगा किसका? यह परिभाषा है जे एफ विलियम्स की। किसकी है? जे एफ विलियम्स की। ठीक है, तो जहाँ पे आपको शारीरिक शिक्षा के संपूर्ण क्षेत्र की बात करें, उसके साथ मांसपेशियों की बात करें बेहद, तो ये भी नहीं इसकी। और शारीरिक शिक्षा संपूर्ण शिक्षा का प्रबंध का एक अभिन्न अंग की बात करें तो वहाँ पे चार्ल्स ए बुचर। जब कहें कि शारीरिक शिक्षा व्यक्ति के भीतरी अनुभव के साथ साथ व्यक्ति विशेष होने वाले परिवर्तनों के कुल जोड़ की बात करें तो भीतरी अनुभव के साथ साथ परिवर्तन शब्द आए तो रोजालिंड कैसिडी की परिभाषा होगा। जब शारीरिक शिक्षा उन अनुभवों का सामूहिक प्रभाव है जो व्यक्ति विशेष की प्रक्रिया से प्राप्त होते हैं, तो अनुभवों का सामूहिक प्रभाव प्लस उसके साथ साथ व्यक्ति विशेष की प्रक्रिया शब्द आए तो वहाँ पे डेलबर्ट आबरेट यूफर की परिभाषा है। तो ये परिभाषा जरूर पूछे जाते हैं। और जब संतुलित शारीरिक शिक्षा उन संतुलित अनुभवों का जोड़ है तो संतुलित अनुभव शब्द आए और चरम सीमा शब्द आए तो ब्राउन बेल की परिभाषा होगी। शारीरिक क्रिया शब्द आए वहाँ पे जे एफ विलियम्स की परिभाषा होगी। ठीक है, और शारीरिक शिक्षा व्यक्ति विशेष की सामूहिक सामाजिक व्यवहार में परिवर्तन की बात करेगा तो वहाँ पे सी सी कोबेल की परिभाषा होगी। और निक्सन जो है daily routine work without any fatigue, जो ये वाला बात आएगी, वह क्षमता जिससे रोजमर्रा का कार्य बिना थकान के संपन्न हो और आपात स्थिति से निपटने की अतिरिक्त क्षमता बची रहे, वही शारीरिक शिक्षा है। ये परिभाषा आपका निक्सन का है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है कि शरीर के द्वारा शरीर के लिए की गई क्रिया शारीरिक शिक्षा होती है। यह परिभाषा किसकी है दोस्तों? यह है जे बी थॉमस की। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। शरीर के द्वारा शरीर के लिए की गई शारीरिक शिक्षा क्रिया शारीरिक शिक्षा होती है, परिभाषा जे बी थॉमस की है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, वाई एम सी ए शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का सर्वप्रथम आचार्य कौन था? तो दोस्तों वो थे H C Buck, Henry Crowe Buck, Henry Harry Crowe, Henry नहीं हैरी क्रो बक। दोस्तों जो Y M C A college of physical education young man Christian association जो है वह सबसे पहले स्थापना हुआ था जॉर्ज विलियम के द्वारा इंग्लैंड में लंदन में 6 जून 1844 में। उसके बाद यूएसए में अठारह सौ तिरासी में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में। उसके बाद अमेरिका से ही आए हुए विशेषज्ञ हैरी क्रोबक एस सी बक ने 1920 में भारत में चेन्नई मद्रास में Y M C A college of physical education की स्थापना की, जो भारत का प्रथम शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण विद्यालय है।
ठीक है, भारत का प्रथम शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण विद्यालय कौन है? Y M C A college of physical education 1920। अब जबकि पूछेगा कि भारत का प्रथम राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण विद्यालय कौन है, तो L N C P Gwalior. Question number 78 है कि शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय वाई एम सी ए की स्थापना कब हुई? तो 1920 में हुआ था, चेन्नई मद्रास में। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, भारत में खुले प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का क्या नाम है दोस्तों? तो प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय पूछा है, प्रथम राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय पूछता तब लक्ष्मीबाई हो जाता, केवल प्रथम पूछा है तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा Y M C A college of physical education Madras. Question number 80 है कि वाई एम सी ए कॉलेज के संस्थापक कौन थे? तभी जस्ट आप देखें एच सी बक थे। क्वेश्चन नंबर 81 है कि 1920 में वाई एम सी ए की शुरुआत की थी, किसने किया था? एच सी बक ने। ठीक है, इसी प्रकार एक ही क्वेश्चन को कई प्रकार से पूछेगा। क्वेश्चन नंबर 82 है, किसने 1920 में मद्रास में शारीरिक शिक्षा के वाई एम सी ए कॉलेज की स्थापना की थी? तो एच सी बक ने। क्वेश्चन नंबर 83 है कि वाई एम सी ए की स्थापना कब और किसने की थी? तो आप जानते हैं 1920 में एच सी बक ने किया था, चेन्नई मद्रास में। क्वेश्चन नंबर 84 है कि वाई एम सी ए की प्रशिक्षण कब शुरू हुआ? तो 1920 में शुरू हुआ। क्वेश्चन नंबर 85 है, भारत में शारीरिक शिक्षा को किसने शुरू किया? तो दोस्तों भारत में शारीरिक शिक्षा को शुरू किया किसने किया? तो एच सी बक ने किया, वाई एम सी ए कॉलेज की स्थापना करके। क्वेश्चन नंबर 86 है, भारत में किस वर्ष शारीरिक शिक्षा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई? तो कब हुई दोस्तों? 1920 में Y M C A college of physical education Chennai Madras. Question number 87 है, भारत में पहला शारीरिक शिक्षा शिक्षक प्रशिक्षण कॉलेज कब शुरू किया गया? तो चेन्नई में। कहाँ शुरू किया गया? चेन्नई में 1920 में। ठीक है, इस प्रकार आप जान सकते हैं, कभी कंफ्यूज मत होइएगा। जब पहला शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान पूछेगा तो चेन्नई मद्रास वाई एम सी ए होगा 1920। जब पहला राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान पूछेगा तो L N C P Lakshmibai college of physical education उन्नीस सौ सत्तावन ग्वालियर होगा। क्वेश्चन नंबर 88 है, जॉर्ज विलियम ने किस वर्ष वाई एम सी ए की स्थापना की थी? दोस्तों मैं अभी जस्ट बताई हूँ कि वाई एम सी ए की सबसे पहले स्थापना हुआ था 6 जून 1844 में लंदन में, इंग्लैंड में, जॉर्ज विलियम के द्वारा। तो यहाँ पे 6 जून 1844 आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 89 है, एनसीसी व एनएसएस जैसे शिविरों के आयोजन को प्रोत्साहित करने वाले अभिकरण कौन से हैं? तो एन एन नेशनल लगा है तो ये शासकीय एजेंसियां हैं, ठीक है, निजी नहीं है, शासकीय है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनसीसी का पूरा नाम क्या है? आप सब लोग जानते हैं, नेशनल कैडेट कॉर्प्स। ठीक है, option number D right answer होगा। ठीक है, जिसकी स्थापना 1948 में की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य था एनसीसी का कि भारत की रक्षा के प्रति युवकों एवं युवतियों को जागरूक करना दोस्तों, तथा अंतिम रक्षा पंक्ति के लिए तैयार करना था। याद रखिएगा, इसका उद्देश्य पूछ सकता है, इसलिए एनसीसी एनएसएस का उद्देश्य जरूर याद कर लीजिएगा। एनसीसी का क्या मुख्य उद्देश्य था कि भारत की रक्षा के प्रति युवकों व युवतियों को जागरूक करना तथा अंतिम रक्षा पंक्ति के लिए तैयार करना। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, एनसीसी की स्थापना कब हुई थी? तो 1948 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर बानवे है, भारत में राष्ट्रीय फिटनेस कोर की स्थापना एनएफसी नेशनल फिटनेस कोर की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुआ था 1965 में, national fitness corps. Next question है, क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, अंतराल प्रशिक्षण से विकसित किया जाता है। अंतराल प्रशिक्षण यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड। दोस्तों जानते हैं कि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड की खोज 1920 में रेंडले व गर्चनल विकिला ने किया था। सहनशीलता व गति सहनशीलता यह डेवलप करती है। इस विधि को रेस्ट एंड केफर्ट या आराम एवं प्रयास का विधि भी कहा जाता है। इसको टेरेस प्रशिक्षण भी बोला जाता है। यह विधि सबसे अच्छा सहनशीलता को डेवलप करने के लिए है। इसमें जो है अधूरी क्षतिपूर्ति यानी कि इनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है। जैसे कि इसमें जो है अभ्यास के दौरान हार्ट रेट जो है 180 पहुंच जाता है और कुछ समय तक क्रियाकलाप करते हैं, फिर कुछ समय आराम करके पुनः क्रियाकलाप शुरू किया जाता है। हृदय गति जब 180 प्रति मिनट पहुंच जाती है तो अधूरी क्षतिपूर्ति के आधार पर 120 140 हार्ट रेट पहुंचते ही पुनः अभ्यास को शुरू किया जाता है। तो यहाँ पे यह डेवलप करती है सहन शक्ति को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सहन शक्ति। यहाँ पे गति सहन शक्ति और गति सहन शक्ति दोनों दिया हुआ है, इसलिए यहाँ पे राइट आंसर आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, गति सहन शक्ति। यदि गति सहन शक्ति नहीं दिया रहता तब यहाँ पे सहन शक्ति राइट हो जाता, क्योंकि सहनशीलता को डेवलप करने के लिए चार विधियां हैं, continuous method, interval method, repetition method and competition method. Question number चौरानवे है, इनमें से किसका विकास सतत एवं अंतरावधि दौड़ द्वारा किया जा सकता है? दोस्तों सहनशीलता का विकास, ठीक है, सतत लगातार की बात आए तो वहाँ पे हमेशा सहनशीलता ही होगा। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है कि प्रयास एवं पुनः शक्ति प्राप्ति का सिद्धांत आधारित है। तो दोस्तों जो प्रयास पुनः शक्ति प्राप्ति का सिद्धांत है वो अंतराल प्रशिक्षण पर आधारित है, जो इसमें अधूरी क्षतिपूर्ति दिया जाता है। जो ही प्रशिक्षण के समय हार्ट रेट 180 पहुंच जाती है तो क्रियाकलाप रोक दिया जाता है और ज्यों ही रिकवरी फेज में 120 से 140 हार्ट रेट पहुंचता है पुनः शुरू कर दिया जाता है, यानी पूरा रिकवरी नहीं दिया जाता, अधूरी रिकवरी दिया जाता है।
क्वेश्चन नंबर छियानवे है, अंतराल प्रशिक्षण विधि का प्रतिपादन किसने किया था? तो अभी मैं जस्ट बताई, जो अंतराल प्रशिक्षण है, इंटरवल ट्रेनिंग मेथड है, इसको खोजा था 1920 में रेंडले व गर्चलर विकिला ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा विकिला। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, कौन सी प्रशिक्षण ढंग में एरोबिक तथा अनएरोबिक ऊर्जा प्रयोग की जाती है? तो उसमें होता है अंतराल प्रशिक्षण यानी इंटरवल ट्रेनिंग मेथड में जो एरोबिक तथा अनएरोबिक का पूरा इस्तेमाल होता है। एरोबिक तंत्र वह है जो ऊर्जा को मीलों सैर करने या दौड़ने की आज्ञा देता है, जो ऑक्सीजन का उपयोग करके शरीर के सभी स्रोतों से कार्बोहाइड्रेट के को ऊर्जा में बदलने में करता है। एनएरोबिक तंत्र में इसका विपरीत होता है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट जो मांसपेशियों में एकत्रित होता है उनसे ऊर्जा लेकर दौड़ने, कूदने या भारी वजन उठाने में उपयोग करती है। याद रखिएगा, जो अनएरोबिक होती है, हाई इंटेंसिटी कम समय की क्रियाएं, उसमें जो है हमारी मांसपेशियों में जो भी ऊर्जा एकत्रित होती है कार्बोहाइड्रेट या ग्लाइकोजन, उससे ऊर्जा लेकर हम जो है कूदने या भारी वजन उठाने में उपयोग करते हैं। जबकि एरोबिक में क्या होता है कि ऑक्सीजन का उपयोग करके सभी स्रोतों से कार्बोहाइड्रेट को ऊर्जा में बदलता है, तो बदलते हुए कार्य करता है, ठीक है। एंड जो हमारे अंदर फैट पहले से जमा होता है उसको भी ऊर्जा में बदल बदल करके ऊर्जा देता है एरोबिक यानी सहनशीलता वाले कार्यक्रमों में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है कि किस प्रशिक्षण में लाभकारी विश्राम अवधि का उपयोग किया जाता है? तो विश्राम की बात आए, अधूरी क्षतिपूर्ति की बात आए तो वो हो जाएगा आपका अंतराल प्रशिक्षण यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड, ठीक है। तो इसमें जो है क्रमबद्ध और निम्न रूप से उच्च तीव्रता के व्यायाम किए जाते हैं, जिसमें बीच बीच में विश्राम के अंतराल रखे जाते हैं। यह विधि कार्य एवं विश्राम की प्राकृतिक तारतम्यता पर आधारित होता है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, निम्न में से कौन सी प्रशिक्षण विधि कार्य और विश्राम के प्राकृतिक तारतम्य पर कार्य करती है? तभी जस्ट मैं बताई हूँ, अंतराल प्रशिक्षण यानी कि interval training method. Question number सौ है कि विस्तृत अंतराल विधि में विस्तृत अंतराल विधि में तीव्रता होती है। तो दोस्तों जो इंटरवल ट्रेनिंग मेथड होता है, ये क्रियाओं की तीव्रता के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। इंटेंसिव इंटरवल मेथड यानी कि गहन अंतराल विधि, दूसरा एक्सटेंसिव इंटरवल मेथड यानी कि विस्तृत अंतराल विधि। जो गहन अंतराल विधि होता है इंटेंसिव इंटरवल मेथड, उसमें तीव्रता जो है 80 से 90 परसेंट होती है और पल्स रेट जो है हार्ट रेट 175 से 180 बीट प्रति मिनट होती है। और जैसे ही heart rate recovery up to heart rate जो है 120 होता है रिकवरी के समय, 120 से 140, और जो प्रशिक्षण के समय आपका एक सौ पचहत्तर से एक सौ अस्सी। जैसे ही हार्ट रेट एक सौ बीस से एक सौ चालीस में आ जाती है मिनट, दोबारा से वर्कआउट दिया जाता है और हार्ट रेट जो है वापस से एक सौ पचहत्तर से एक सौ अस्सी तक लाई जाती है, जिससे इसमें हम काफ़ी ज़्यादा तीव्रता पर ध्यान देते हैं, वॉल्यूम पर ध्यान नहीं देते। इसलिए इसको इंटेंसिव या इंटरवल मेथड यानी कि गहन अंतराल विधि को क्वालिटी ट्रेनिंग मेथड भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें हम क्वालिटी पे ध्यान देते हैं, क्वांटिटी पे नहीं। दूसरा होता है एक्सटेंसिव इंटरवल मेथड, विस्तृत अंतराल विधि। विस्तृत मतलब ज़्यादा समय की, ज़्यादा समय में क्या होगा, जो आपका इंटेंसिटी यानी तीव्रता होगी कम होगी, ठीक है। और जब इंटेंसिव जो कम समय की क्रिया है उसमें तीव्रता ज़्यादा होगी, तो इंटेंसिव में क्या है अस्सी से नब्बे परसेंट तीव्रता है, जबकि एक्सटेंसिव इंटरवल ट्रेनिंग मेथड में विस्तृत अंतराल विधि में ज़्यादा समय की है तो इसमें तीस से चालीस परसेंट आपका तीव्रता होगी। दोस्तों जैसा कि आपका यशवंत सिंह के बुक में जो है एक्सटेंसिव इंटरवल मेथड विस्तृत अंतराल विधि में जो है इंटेंसिटी जो है साठ से अस्सी परसेंट दिया हुआ है, लेकिन जो एग्जाम हुआ है उस एग्जाम में आपका यह UKLT grade 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसमें तीस से चालीस परसेंट आपका राइट माना हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस तकनीक में कार्य और पूर्व स्थिति बहाल होने के निर्धारित चरणों पर बल दिया जाता है। तो दोस्तों कार्य और पूर्व स्थिति बहाल यानी रिकवरी फेज जो होता है उसमें अ-, अधूरी क्षतिपूर्ति होती है, तो वो होता है मध्यांतर प्रशिक्षण यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड। इसमें कम और उच्च तीव्रता लो एंड हाई इंटेंसिटी वाले व्यायाम के बीच बीच आराम यानी रेस्ट का समय शामिल होता है। इस तकनीक में कार्य और पूर्व स्थिति बहाल होने के निर्धारित चरणों पर बल दिया जाता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में Sportstraining से क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।